असनाम लिगोंगे और स्टुटेंट्स आज वे अन्टो के अधिया। प्रियोड के लिगी से इंवेशन ग्राइशन के जाती है उसके बाद में बात करें। लास्ट आपको नोने प्रियोडिक टेबल के अदर बुरुक्स, पिरियाट्स, फैमिलीज, उनकी क्लासिफिकेशन, मैटल, नौन, मैटल, कटल, पॉलाइट्स के वाले से और इसके लाब आपके ब्लॉक्स को डिस्टिस किया आज उनको किसी प्रियोडिक टेबल को यूज करते हुए, जो एलिमेंट्स के अदर फिजिकल और चेमिकल प्रॉपर्टी इसमें चेंज है, उसको डिस्टिस करें, तो सबसे पहले जो प्रॉपर्टी है, जिसका स्विवाभी वो अमाल पास है, अटॉमिल रेडियस। अब अटॉमिल रेडियस को रहा है, यह बहुत भी बेसिक आपके पास समझे जो प्रॉपर्टी है, अगर आपको अटॉमिल रेडियस समझा जाती है, तो इससे फिर आप बहुत ज्यादा इंफ्रॉपेशन जो है इलिमेंट उसको ड्राइब कर सकते हैं, अब सबसे पहले क इसके जरूरत क्यों पढ़े हैं, क्या बजा है कि हम अटॉमिक रेडियाई को डिस्कस करने हैं, बच्चो याद रहे कि एक सिंगल एटम को देखना नमुंकिन के करीनी बहुत है, तो यह भी बड़ा मुश्की लग है, अगर एक एक एटम को आप देख नी सकते तो आप किस के साइस के बारे में रदाला लगाते हैं, अगर मेरे पास थो इसके या ये रेचिय मना देता हूँ, इसको मैं और we another one क्या देता हूँ, इसको मैं और tr. ना तो वैसे तो इन देरा है आतुए तरह किस मैं इसमें से और तू बढ़ है और यह निलन इसको आप में सुंस करने इसको डूह तो चाहिक फूस करें उन दो को तो एक दिसicação कि यह तूतर है तो अगर इसका कोई वР तो simply जो atomic radius है ये किसी भी element के size तो बताता है ये बाद आप लाजनी जहें में रखें कि जो atoms है उस circle में नहीं होते हैं आप atom को एक sphere consider नहीं कर सकते हैं just हमारी understanding के लिए हम इस चीज़ को कह सकते हैं वो एक circle की form है और ये इनका radius है लेकिन याद रहें एक atom जावस्प्रियर की form में नहीं होते हैं just हमारी understanding के लिए अब atomic radius किस तरीके से आप calculate कर सकते हैं ये समयना जोड़ी है अब एक एकेला atom उसको देखना बहुत मुश्किल है तो ऐसा ख्याल किया जाता है कि जब दो atoms vibrate करें हो और उनकी boundaries आपस में एक दूसरे को किसी एक point के ओपर touch करें अब है अब है अब है सिंदल एटम का रेडियस रेडियस पाइंड करना ना मंकिन के करीब है लेकिन हम इस फोस कर लेते हैं कि दूरि इंग्रेशन दी बांड़िस ओफ़ एक डुडंस में अपुलाइड ने जिवाइंड करें तो उसकु दुराहें जो उनके नियुक्लियाई है तो उनके निप्लियाई का आप जो डिस्टन्स है इसको मैयर कर सकते हैं वाइड डिफ्रेंट टेक्नीक्स पिर आप क्या करें उस मैयर की गए जो डिस्टन्स है उसको हाफ कर दें तो हाफ करने से आपके पास एक सिंगल एकम का रेडियस आजाए इनके इस ऑप कारबन का जो इंटर निप्लियर डिस्टन्स है वर्ड रा सुनियेगा इंटर निप्लियर डिस्टन्स इंटर नी इंबिट्वीन इनके डिस्टन्स के दर्म्यान मी फास्ट या नि दो अप्लियर डिस्टन्स इंटर निप्लियर इस्टन्स इंटर डिटन्स इंकेश ओं कंडवीड़ टार्ष एंटर-विक्योटन्स ता अग्स का नाव कोने लावा से एक कार्बन आटम का रेडियाइड देर जो के बनेगा 77 पी लिए अब सिंगल कार्बन का रेडियस मानुकरना मुश्किल है लेकिन आपने इस तरीके से इस कॉंसेट के दिए से सिंगल का रेडियस फाइंड करें यह तुरा कि राइडियस निया जो आप priority table की अंदर देखते हैं, तो क्या trending आई देता है, कैसे radius change होता है, और इस radius की change होने से elements की properties पे क्या effect होता है अब सबसे पहले हम groups की बात कर लेते हैं, ग्रूप्स आप जानते हैं, वर्टिकल जो columns हैं, product table के दर दो गुरूस कोरते हैं, और जब भी आप एक वर्टिकल ग्रूप्स की अंदर देखते हैं, तो आइस्ता आइस्ता, atom का size increase कर जाता है, जब आप drop से bottom जाते जाते हैं, इसकी वज़ग है, like in case of group 1, अल्कली metals, तो यह आपके पास आज़ेगा hydrogen, यह आज़ेगा lithium, यह आज़ेगा sodium, उसी त्रीके से जब फर्दर move करेंगे, potassium, rubedium, season, francis के पास, तो size होएना वह बहुत बढ़ जाएरा है, size के बढ़ने की दो बज़वाद है, अब यह दो reason सुनीगा है, पहली reason, increase in number of shells, अब यह जो increase होगा, यह ग्रेजमर नहीं होगा, यह successive increase होगा, यह तरह ब्याद जरह स्थोपिया करीजेगा, successive increase होगा, जैसे, आप suppose करें, आप ceiling का चलिए, तो a step, फिल्दूसरा step, फिल्दूसरा step, फिल्दूसरा step, फिल्दूसरा step, यानि, one के लिहाद से, एक एक अदद बढ़ता जाता है, addition हो रही है, यहाँ पर, जो पहना element होगा, top पर उसका addition होगा, लेकिन जब आप नीचे वादे element के पास आएंगे, तो इसके दो शयद हो जाएंगे, sodium के पास आएंगे, तो इसके तीट शयद हो जाएंगे, यहाँ पर एक शयद होगा के, यहाँ पर एक होगा, दूसरा L, A, K, L और M, ऐसा क्यों है, hydrogen का एक शयद है, lithium के दो है, sodium के तीन है, अगर आप एक टॉमिक, जो electronic configuration है, उसको आप लिखे तो आपन दागा हो जाएंगे, यहाँ आजएगा, 1S1, lithium आप पस्तरी जाजएगा, 1S2, 2S1, sodium का, 1S2, 2S2, 2P, 6, 3S1, this is K, this is L, and this is M shell, basically, एक पुमसर्ट आपने, maybe 9th class में पढ़ा हो, अगर पढ़ा होगा तो इसको just revise कर लेते हैं, जो आपको का period number होता है, period number, यह आपको बताता है number of shells का, तो यह भी जो particular element है, जो कि किसी एक period से belong करता है, तो जो उसका period number होगा, उसके shells की तदार भी होगी, अगर आपका पास hydrogen है, तो यह belong करता है P1 से, P1 means period 1, lithium P2 से, और sodium P3 से, तो पहली reason क्या है, जैसे कि ऐसे downward roof करेंगे, successive increase होगा number of shells के अदर, और हमें कैसे पता चलता है, जो period number होगा, element के उपने ही number of shells में, एक तो बात यह है, दूसी बाता है, वैसी बीट जो गया पाहा चाता है, जैसे hydrogen है, तो lithium के दरम्यान को का फ़र्द है, lithium, sodium के दरम्यान को का फ़र्द है, तो atomic number भी बढ़ता है, जिसकी वज़ा से, जो proton and nucleus के अंदर, उनकी तदार भी बढ़ती है, और protons के साथ, जो electrons correlate कर रहे होते हैं, जो के उनकी तदार के बराबर होते हैं, उनकी तदार भी बढ़ती है, तो देखे, atomic number भी इसकी एक बज़ा है, लेकिन मेजन इसकी जो बज़ा है, वो shens का बढ़ जाना, तो ये ग्रूप के अंदर दिखाई दिखाई करी माली विग्रिश है, अब आप बात कर लेते हैं, period जो आई, कि periodic table की अंदर, जो periods मौझूद है, इन में क्या trend है, अभी आप लिखना है, जब ही आप लिखना है, जब ही आप periodic table में, टॉप से bottom move करेंगे, तो atom का size अब increase करकर, बहुत number trends are increasing, successively, एक के बाद एका इका इसाब हो रहा है, period में जब आप आप move करेंगे left to right, periodic table को पढ़ना, ये भी, प्रॉपर समझ नहीं कि, आपने टर्पेनोजी को सेंपर रहना है, प्रॉपर वर्जिक है, कि when we move from top to bottom, when we move from left to right, ये आपने याद रहना है, जब हाँ left to right move करेंगे, atomic radius decreases, ये simply periods के लिए time होनी जाती है, कि periods के जदर atomic number decrease करता है, हमें decrease क्यूं करता है, पहली reason, नबर ओफ शेल्स रिमें कॉंस्टेंट, स्पोस करने, आपके पास ये लीथियम है, तो लीथियम के बाद फर्दर जो element आजएगा, पीरियड के अबदर करें, हमाने लाइक बताई थी listen BBC News, listen BBC News on Friday night, यानि लीथियम, फिर उसके बाद लीथियम ये पीडू के elements रहे हैं, पीरियड नमबर टू, ये उसके elements हैं, तो यहां बज़े की इस सारे पीडू से भी लॉट कर रहे हैं, इसका मतलब है, जो पीरियड लीथियम का होगा, वह भी पीरियड नियॉन का होगा, तो atomic radius decrease करने की एक बज़ा है, number of shells का constant रहना, जो इसकी major reason जो है, वो यह है, number, sorry, increase in atomic number, atomic number जो है, वो बढ़ता चाहेगा, वो भी जैसे लीथियम है, तो इसकत्री है, वेलियम का atomic number 4, फिर इसका 5, 6, 7, 8, 9, 10, तो 80 proton का इजाफ़ा है, अब इस atomic number की इजाफे से क्या होता है, बच्चों, atomic number की इजाफे से nuclear charge increase होता है, nuclear charge का मतनब है, protons की कदाफ बर जाएगी, जो आपका nucleus low का, atom का, वो बहुत ज्यादा strong हो जाएगा, और जब nucleus बहुत strong हो जाएगा, तो वो क्या करेगा, जो electrons होंगे, उनको बहुत ज्यादा, ताक्त से उसको attract करेगा, जिसकी वज़ा से size आपो शरीक हो जाएगा, ये figure दरा like ये देख लें, अगर nucleus बहुत strong है, इसमें बहुत ज्यादा positive charge है, heavy nucleus है, और ये suppose करेंगे, आप electrons रहे हैं, वो मौझूद है, इसके around, तो क्या करेगा, nucleus इन electrons को अपनी तरफ attract करेगा, अब इसी attraction की वज़ा से क्या होगा, वो electrons nucleus के करीब आ जाएगे, result क्या होगा, size में कम ह बाकिया हो जाएगी, shrink हो जाएगे, size में कम होता जाएगा, तो दो reasons आपने याद रखते हैं, periods के अंदर क्या होता है, number of shells constant रहते हैं, लेकिन atomic number बढ़ता है, atomic number के बढ़ने से nuclear charge बढ़ेगा, इसके साथ आप और लख्स का इजाफा करने, that is effective nuclear charge, ये शीनिट में आपो गता होता होता है, effective nuclear charge क्या होता है, just effective nuclear charge बढ़ेगा, यानि number of protons बढ़ेगे, और protons के बढ़ने से nuclear strong होता हैगा, electrons तो अपनी तरवग ज्यादा ताकर से अट्रेक्ट करेगा, attraction बढ़ेगी, और size में और श्रिंक होता जाएगा, तो ये general variation है, जो कि हम लोग प्रियोडिक के बढ़ देखते हैं, group के अबदर जब आप जाएं, top से bottom, तो number of shells में इजाफा होता जाता है, जिसकी वज़ा से size है, उसमें बहुत ज्यादा increase बिखाएगेगे, periods के दर left to right जाएंगे, atomic radius degrees करता है, because number of, जो atomic number हो बढ़ेगा, इससे effective nuclear charge बढ़ेगा, और उसके साथ, जो shells हो constant, देग आप उसके दर, protons, electrons को एंटर दर्वाती ही जा रहें, जिसकी वज़ा से, उनकी प्रेंशिन अब हो, थो रिसी की balance हो जाती है, तो ये, आज के topic के मतलिक है, कोई question हो इसमें, तो आप पूछ सकते हैं, मैं number pension कर देता हूँ, comment box में आप, पूछ रहें, या वर्सक कर दे, अप बञाएंगी को जाएंगी की भगाभा से, कैसे को हैं अपुम मीर दोश Ama मैं से, मैं country, सैकी इंकी तो बड़ हो जाती हैं, मैं तो खाली है, कीं ऑ city